सो फ्रेंड, आज का जो हमारा फर्स्ट वर्ड है वो है कलम। कलम जो होती है जिससे हम लिखते हैं, इसे हम English में पेन बोलते हैं। पेन यानी कि कम, कलम। कागज़, कागज़ को हम इस तरह के कागज़ को हम पेपर बोलते हैं। पेपर यानी कि कागज़। पेंसिल, पेंसिल को हम English में भी पेंसिल ही बोलते हैं गाइस, पेंसिल। नेक्स्ट है गोंद। गोंद का यूज़ जो हम चिपकाने के लिए करते हैं किसी चीज़ को, उसे हम English में गम बोलते हैं। स्याही, स्याही को हम English में इंक बोलते हैं। इंक यानी कि स्याही। नेक्स्ट है कागज़ दाव, कुछ इस तरह का होता है, इसे हम English में पेपर वेट बोलते हैं, पेपर वेट। किताब, हर तरह की किताब को हम English में बुक बोलते हैं। बुक यानी कि किताब। नेक्स्ट है रजिस्टर। रजिस्टर, इसको हम English में भी रजिस्टर ही बोलते हैं गाइस, रजिस्टर। नेक्स्ट है खड़िया पेंसिल। खड़िया पेंसिल को हम English में क्रेयॉन्स बोलते हैं। क्रेयॉन्स यानी कि खड़िया पेंसिल। नेक्स्ट है स्याही की गद्दी, कुछ इस तरह से होती है, इसे हम English में इंक पैड बोलते हैं, इंक पैड। नेक्स्ट है मोहर। मोहर उसे हम English में सील बोलते हैं, सील यानी कि मोहर। दवात, दवात को हम English में इंक पॉट बोलते हैं, इंक पॉट यानी कि दवात। नेक्स्ट है पत्र। पत्र को हम कार्ड बोलते हैं, कार्ड यानी कि पत्र। शब्दकोश, शब्दकोश को हम English में डिक्शनरी बोलते हैं, डिक्शनरी यानी कि शब्दकोश। अखबार, अखबार जो हम सुबह सुबह पढ़ते हैं उसे हम English में न्यूज़पेपर बोलते हैं, न्यूज़पेपर यानी कि अखबार। कागज़ काटने की जो मशीन होती है गाइस, उसे हम English में पेपर कटर बोलते हैं, पेपर कटर। नेक्स्ट है फीता, इसका यूज़ हम किसी चीज़ को नापने के लिए करते हैं, इसे हम English में टेप बोलते हैं, टेप। कागज़ संभाल, फाइल, फाइल जिसमें हम अपने सभी पेपर्स को संभाल के रखते हैं उसे हम English में फाइल बोलते हैं। बुलाने की घंटी, ये आपने हर ऑफिस में देखा होगा, इसे हम English में कॉल बेल बोलते हैं, कॉल बेल। रसीदी टिकट, रसीदी टिकट जो होती है उसे हम English में रिवेन्यू स्टैम्प बोलते हैं, रिवेन्यू स्टैम्प। तिपाही, तिपाही को हम English में स्टूल बोलते हैं, स्टूल यानी कि तिपाही। नेक्स्ट है कुर्सी, कुर्सी को हम English में चेयर बोलते हैं, चेयर यानी कि कुर्सी। नेक्स्ट है सोख्ता कागज, ब्लोटिंग पेपर, ब्लॉटिंग पेपर यानी कि सोख्ता कागज। नेक्स्ट है मेज़, मेज़ को हम English में टेबल बोलते हैं, टेबल यानी कि मेज़। नेक्स्ट है बड़ी मेज़, कुछ इस तरह की होती है, इसे हम English में बेंच बोलते हैं, बेंच यानी कि बड़ी मेज़। पोस्ट कार्ड, पोस्ट कार्ड इसे हम English में भी पोस्ट कार्ड ही बोलते हैं गाइस, पोस्ट कार्ड को English में पोस्ट कार्ड ही बोलते हैं। निमंत्रण पत्र, निमंत्रण पत्र को हम English में इनविटेशन कार्ड बोलते हैं, इनविटेशन कार्ड। परिचय कार्ड, इस तरह के परिचय कार्ड को हम English में विजिटिंग कार्ड बोलते हैं, विजिटिंग कार्ड यानी कि परिचय कार्ड।
रसीदा बही, रसीदा बही को हम English में रिसिप्ट बुक बोलते हैं, रिसिप्ट बुक। डाक टिकट, डाक टिकट को हम English में पोस्टेज स्टैम्प बोलते हैं, पोस्टेज स्टैम्प यानी कि डाक टिकट। लिफाफा, लिफाफे को हम English में इनवेलप बोलते हैं, इनवेलप यानी कि लिफाफा। प्रकार कुछ इस तरह से होता है, इसे हम English में कंपास बोलते हैं, कंपास यानी कि प्रकार। नक्शा, नक्शे को हम English में मैप बोलते हैं, मैप यानी कि नक्शा। लेबल, आपने हर कई कपड़ों पे या किसी सामान पे देखा होगा इस तरह का लेबल, इसे हम English में टैग बोलते हैं। मापक, मापक को English में हम रूलर बोलते हैं, रूलर यानी कि मापक। छेदनी, पंच, पंच, छेदनी को हम English में पंच बोलते हैं गाइस। नेक्स्ट है लेखन पत्र, राइटिंग पैड, राइटिंग पैड हमारा नेक्स्ट वर्ड है। लाल स्याही, लाल स्याही को हम English में रेड इंक बोलते हैं, रेड इंक यानी कि लाल स्याही। नेक्स्ट है कलम की नोक जो होती है उसे हम English में निब बोलते हैं गाइस, निब यानी कि कलम की नोक। आलपिन, आलपिन को हम English में पिन बोलते हैं, पेन यानी कि आलपिन। नेक्स्ट है कार्बन कागज़, कार्बन कागज़ आपने सभी देखा ही होगा, इसे हम English में भी कार्बन पेपर ही बोलते हैं, कार्बन पेपर। पारदर्शक कागज़, ट्रेसिंग पेपर, ट्रेसिंग पेपर इस तरह का होता है, इसे हम English में ट्रेसिंग पेपर बोलते हैं। सो फ्रेंड, अगर आपको मेरी आज की video पसंद आई हो तो प्लीज़ video को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर मिलिए। कल फिर मिलते हुए किसी तरह के video के साथ, तब तक के लिए बाय एंड thank you.